स्वागत है आपका हमारी channel Anabasis the learning hub में। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे हमारे एक फ्रेंड रणधीर कुमार की क्वेरी, जिसमें वो बोलते हैं कि मेरे साथी समूह गा के स्टेशन मास्टर के पद पर कार्यरत हैं, लेकिन उनकी वार्षिक आय आठ लाख से अधिक है, तो क्या उनकी पत्नी को ncl यानी कि नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र बनेगा या नहीं? Please reply. Randhir, इसमें समझने वाली बात यह है कि obc नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट हस्बैंड के क्रेडेंशियल्स पे नहीं बनता है, यानी कि हस्बैंड की सैलरी कितनी है, हस्बैंड की जॉब किस कैटेगरी है, उस पे नहीं बनता है। ये हमेशा पेरेंट्स के क्रेडेंशियल पे बनता है। इस पे मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है जिसका मैं लिंक दूंगा आई बटन में, आप उसे देख सकते हैं। तो आपके साथी की जो धर्मपत्नी है उनको अगर obc नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट बनवाना है तो उन्हें डिटेल देनी पड़ेगी अपने फादर की। शादी के बाद भी अपने फादर की इनकम और उनकी जो जॉब है उनके फादर की, वो मेंशन करनी होगी obc नॉन क्रीमी सर्टिफिकेट के लिए। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, आपके जो साथी हैं उनकी धर्मपत्नी को अगर नॉन क्रीमी लेयर certificate OBC का बनवाना है तो उन्हें अपने पेरेंट्स की डिटेल्स देने होंगे, ना कि उनके हस्बैंड की। उनके हस्बैंड की सैलरी भले ही आठ लाख रुपए से ज़्यादा है और वो समूह गा के पद पे कार्यरत है, ये जो उनके पति की जो ये जो डिटेल्स हैं कि उनकी सैलरी कितनी है, वो गवर्नमेंट जॉब में समूह गा पे कार्यरत है, ये उनके बच्चों के लिए यूज़ होगी। जो आपके साथी हैं उनके बच्चों के लिए जब obc नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट बनेगा तब ये कंडीशंस जो जो क्राइटेरियाज हैं ये उस समय यूज़ होंगे, ना कि उनकी धर्मपत्नी के लिए। आ, दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। अगर इससे संबंधित आपकी कोई और जानकारी आप चाहते हैं तो उसे कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताएं। हम कोशिश करेंगे आपकी क्वेरीज़ को रिजॉल्व करने की, और ज़रूरत पड़ेगी तो इसी तरह एक डेडिकेटेड वीडियो मैं आपके लिए भी बनाऊंगा। Friends, I wishing you very very best of luck. Stay safe, stay healthy and do take very very good care yourself. जय हिंद दोस्तों।